हेलो नमस्क्त दोस्तों आप देखने हैं आल्विज न्यू मूवी अपटेट्स कल बिग बॉस 14 में जो डिसीजन सीनियर्स के दौरा लिया गया है जहां पे उन्होंने सारा गुर्पाल को घर से बेगर कर दिया उसके उपर अब काफे सारे कोशन्स उठने शुरू हो चुके ह अगर हम बात करें तो ओमर रियास बहुत सक्ती के साथ जहां दोस्तों बहुत strict net के साथ उन्होंने एक tweet किया है और big boss में जो सारा गुरुपाल को घर से बाहर किया गया है उसके बारे में अपने विचार रखे हैं और हमें बता है उमर रियास क्योंकि big boss थेरा में हमने इनको देखा है तो यह काफी strict है और काफी बात अपनी साफ रखते हैं इन्होंने कहा है evicting the contestant just by the seniors is so not fair contestant have come here to entertain the people the viewer should decide by vote not just their people based on their understanding thing need to get real यहां पर वो कहते हैं कि तिरफ तीन लोग यह decide नहीं कर सकते बैठके कि किसे घर में रहना है किसे नहीं यह जो show है यह properly बनाया गया है लोगों के लिए यह show बनाया गया है people के लिए और लोगों को ही vote करके यह अधिकार मिलना चाहिए कि कौन घर में रहेगा और कौन नहीं तीन लोग यह decide नहीं कर सकते और वो भी बहुत unfair तरीके से तो यहाँ पर उमर याज ने साफ साफ कहे दिया है और आपका सकते अपना निशाना कहीं तीन seniors के तरफ रखती है और makers के तरफ रखती है कि आप क्या से ऐसा कर सकते है कि जो show आपने बनाया है audience के लिए उनहीं को आप vote नहीं देने दे रहे हो और सिरफ तीन लोगों की vote ले रहे हो और उनके नुसार आप किसी को decide करें कि कौन रहेगा कौन नहीं वेल आप लोग मुझे comment box में लिखके बताएं क्या आप उमर याज की बातों से agree करते हो यह नहीं सब्सक्राइब करें मिलते नेक्स वूडियो में देने